हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं एक कहानी पढ़ूंगी। ये कहानी मैं अतुल्य कक्षा पहली की बुक है उसमें से पढ़ूंगी। शेर और खरगोश की कहानी है। जो इसमें सीख मिलती है वो ये है, सूझबूझ का परिणाम सदा अच्छा होता है। ठीक है, सोच समझ के जो हम डिसीजन लेते हैं उसका अच्छा रिजल्ट आता है। तो हम स्टोरी स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए इस वीडियो को। जो स्टार्ट करते हैं। पठन, स्टोरी रीडिंग। एक जंगल में शेर रोज किसी ना किसी जानवर को अपने पास बुलाता था और खा जाता था। सभी जानवर जान बचाने के लिए शेर से बचने की तरकीब सोचने लगे। एक दिन शेर के पास जाने की बारी खरगोश की आई। उसने शेर से सभी जानवरों को बचाने का उपाय सोचा। वह शेर के पास देर से पहुंचा। शेर ने उससे देर से आने का कारण पूछा। उसने बताया कि उसे रास्ते में एक कुएं में रहने वाले शेर ने रोक लिया था। शेर ने खरगोश से उस कुएं वाले शेर के पास ले जाने को कहा। शेर ने कुएं के पास जाकर पानी में झांका तो उसे अपनी परछाई नजर आई। उसने उसे कोई दूसरा शेर समझ लिया। उसने गुस्से में आकर कुएं के अंदर रहने वाले शेर पर हमला करने के लिए कुएं में छलांग लगाई। शेर कुएं में गिरते ही डूब कर मर गया। खरगोश की जान बच गई। अत्याचारी शेर की मृत्यु के बाद जंगल के सभी जानवर भी बहुत खुश हो गए। अब इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिली? सूझबूझ का परिणाम सदा अच्छा होता है। अब मैम आपसे टू क्वेश्चंस पूछेगी कि इस इस जो आपने स्टोरी पढ़ी है, इस स्टोरी में कौन कौन से दो जानवर थे? वेरी गुड, शेर और खरगोश। और इस जंगल में कौन सा जानवर किसको खाता था? कौन खाता था इस जंगल में? शेर। शेर अपने पास जानवरों को बुलाता था। वेरी गुड। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। Thank you, bye bye.